So hello everyone, welcome back to my channel स्वागत है आपका हमारा YouTube चैनल पे आज हम अन्बोक्स करने वाले हैं HP Pavilion 14 So guys, वीडियो कलास तक बने रहे हैं और अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आए तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब करें कोमेंट करें और शेर करें सो गाइस चलिए देखते हैं इसका model configuration और look दिखाते हैं इसका बताते हैं आपको model क्या है configuration इसमें क्या है और ये किश लुक में है सो ये है आपका HP Pavilion laptop 14 TV 0058 TU इसका जो configuration है I7 processor इसमें मिलता है 1165 G7 का processor इसमें आपको मिल जाता है साथ में इसमें मिलता है 1 TV Solid State Drive यानि की SSD 16 GB इसमें आपको RAM मिल जाता है DDR4, 32 MHz Windows 11 मिल जाता है Fingerprint Reader मिल जाता है Full HD IPS LED मिल जाता है Dyson Eats के साथ Bendo को Shond मिल जाता है और 3 सील का battery मिल जाता है 43 Watt में इसमें आपको जो है इसका battery मिल जाता है इसमें आपको मिल जाता है Office 2020 Home and Student साथ में PowerPoint एक्षल बगेरा शारा चीज़ मिल जाता है यहाँ पे आपको मिल जाता है Users Intel Insight का processor इसमें मिल जाता है Core F5 11th generation का इसका processor है September 2021 का इसका manufacturing है और अगर MRP की बात करें तो 97, 8, 6, 7 इसका जो है आपका MRP है और market price की बात करें तो अप्रोक्स 8281 इसका जो है आपका market price है यहाँ पे आपको model मिल जाता है फिर से 14 DB 0058 TU इसका model है 14 इंच में है light weighted है यहाँ पे आपको मिल जाता है फिर से HP का logo चलिए और देखते हैं इसका look दिखा देते हैं आपको इसका अन बॉक्स करते हैं डबबा ओपेन करते हैं और इसका look दिखाते हैं आपको साथ में इसमें और भी क्या-क्या features है वो भी आपको इसका बताते हैं तो डबबा आपमें ओपेन कर लिए हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ सूरत सा सिलवर कलर में 14 इंच का लैप्टॉप निकलता है साथ में एक charger मिल जाता है आपको 65 वाट का इसमें आपको charger मिल जाता है साथ में एक power cable मिल जाता है और कुछ setup instructions बागेरा इसमें आपको मिल जाता है इसकालाबा डबे में आपको कुछ नहीं मिलता है so यहाँ पर सेट आप इंटेकशन बगेर है आप कैसे यूज करना है इसको चली हरकते हैं अब आधें चार्जर के तरफ देखते हैं चार्जर इसमें कैसा मिलता है आपको इसमें आपको 65 वाट का चार्जर मिल जाता है यहां पर आप देख सकते हैं स्मॉल पीन के साथ है यह है एक एक गंटे 20 मिनट में फूली चार्ज आपको फूल चार्ज कर देता है लाइट बेटे रहर थीन है लाइट है बहुत इखुब शुरत है आपका शिलवर कलर में है यह आपका और 14 इंच में है मैटलिक लुक इसमें आपको मिलता है वण पॉंट आपड़े जाता है 1.1 kg के अप्रॉक इसमें आपको वेट मिलता है यहाँ पर देक सकते हैं बहुत ही प्रीमियम लुक इसमें आपको मिलता है पवेलियन 2021 का यह आपका रिसेंट्री लॉंच लाप्ट ओफ है यहां पर आपको आई फाइव एलेवन जनेशन प्रोसेसर मिलता है साथ में आई रिस का ग्राफिक्स मिल जाता है भी एंडो को शॉंड मिल जाता है फिंगर हेल्फ लाइन नम्मर मिल जाता है तो अगर कीबूर्ड की बात करें तो इसमें आपका चकलेट कीबूर्ड मिल जाता है साथ में इन बिल्ड फिंगर प्रिंट मिल जाता है और साथ ही इसमें आपको बैक लाइट भी मिल जाता है आपको पापर रॉन अफ बटन मिल जाता है बैक लाइट इसमें आपको मिल जाता है यहाँ पे आपको कीबूर्ड देख सकते हैं बहुत सॉप्ट है बहुत ही टैपिंग के लिए बेस्ट है तो यहाँ पे अगर डिस्प्ले की बात करें तो इसमें आपको एंटी ग्रियर डिस्प्ले मिलता है फुल एच्टी आईपियस नैरो बैजल डिस्प्ले इसमें मिलता है आपको बहुत कम बैजल से इसमें आपको देखनी को मिलता है साथ में अगर कैमरा की बात करें तो 720 का दो कैमरा मिल जाता है HD कैमरा मिलता है फुल एच्टी डिस्प्लेयस में मिलता है आपको अ साथ में इसमें आपको IPS मिल जाता है और एंटिकलियर इसमें आपको इसके साथ मिल जाता है ग्राइब को सब्सक्राइब देख सकते हैं यहां पर इस साइड से में आपको लोग दिखाता हूं बहुत स्लिम लाप्त ओफ है एक नोट बुक की साइज का इसका लोग है यहां पर आपको USB पोर्स मिलता है साथ में चार्जिंग का पोर्स मिलता है सारी आडियो जैक का पोर्स मिल जाता है यहां पर आप लोग देख सकते हैं यहां पर SD कार्ट लगा सकते हैं साथ में एक USB मिल जाता है HDMI मिल जाता है और पोड़ीयो जो किसमें मिल जाता है इसमें मिल जाता है दो यहां पर आपका rubber का gripping मिल जाता है दो, B&O का इसमें आपको quad shond मिल जाता है, एक इस side और एक चस्ट इसके opposite side इसका आपका shond मिल जाता है, sound quality की बात करें तो B&O का best quality होता है, weight इसका 1.1 kg का weight है, अगर आपको एक premium laptop लेना है, तो आप इसे purchase कर सकते हैं, प्रोसेसर भी इसमें आपको बढ़िया मिल जाता है i7 का 11th जनेशन प्रोसेसर मिल जाता है साथ में Iris का Graphics मिल जाता है जो कि अच्छा खासा Editing बागेरा के लिए आपको काम आ जाता है साथ में इसमें RAM अपग्रेटबल है वैसे तो इसमें 16GB RAM इसमें मिल जाता है बट अगर आप चाहें तो और भी अपग्रेट कर सकते है 32GB तक इसमें आपको अपग्रेट कर सकते है 1TB इसमें आपको SSD मिल जाता है NBMB M.2 जो कि अस्टोरिज के लिए इनप होता है डिस्प्रेट में मैंने आपको बताया IPS डिस्प्ले मिल जाता है और अगर इसकी sRGB की बात करें तो 55% sRGB इसमें आपको देखने को मिल जाता है बैक लाइट मिल जाता है इसमें आपको fingerprint मिल जाता है metallic look में इसमें आपको मिल जाता है इसको बायूस वगिरा ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं इंटर्नली इसमें क्या-क्या मिलता है यहां से आपको बायूस इसमें दिखाते हैं और देखते हैं इसका इसके बायूस में आपको क्या-क्या कॉन्फिक्रेशन दिखता है वी तो कुछ यह पर आपको मेन्यू मिल जाता है जिसमें वी चैता है सारह इसमें आपको details बिल जाता है यहाभ चेख लिए एप 12 सीरियल नमर बगेरा मिल जाएंगा यहाँ पे आप सारा चीज़ देख सकते है रायम बगेरा मिल जाता है प्रोसेसिंग स्पीड मिल जाता है सारा चीज़ सब भी सुचया सा प्रोसेसिंग स्पीड इसमें आपको मिल जाता है शेक और का प्रोसेशर है यह सारा चीजिस के अंदर आपको यहाँ पर दिख जाता है so guys thank you so much वीडियो देखने के लिए उमीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा so अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please हमारा चानल को subscribe करिएगा comment करिए और share करिए so thank you so much और वीडियो को लास तक जरू देखे so यहाँ पर सारा information आपको मैंने दिखाया है सारा चीज़े टो जैट इसमें आप यहाँ से check कर सकते हैं देख सकते हैं अगर आपको और भी detail में कुछ जाना है तो नीचे में आप comment करिए अब comment में इसका आपको शावाल कर जवाब देदेंगे so thank you so much यहाँ से आप सारा चीज़ देख सकते हैं अगर आप laptop purchase करने जाते हैं तो पहले आप BIOS चेक कर लिजिए सारा details में आप ले लिजिए model मैं आपको बताया है model आपको देख के लिजिए बढ़िया लाप्रोफ है लोग भी बढ़िया है खुब शुरध है और बहुत ही बहतरी इसमें आपका लोग मिल जाता है so thank you so much बहुत है झाल झाल